नमस्कार दोस्तों, मैं सुमन स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel online process में। दोस्तों, कभी आप ऐसे केस में फंसे हुए हैं जैसे आपको यहां पर अर्जेंट pan card की ज़रूरत हो, जैसे कभी आप बैंक में गए हो अकाउंट ओपन कराने के लिए और आपके पास pan card नहीं है और बैंक वाले pan card अर्जेंट मांग रहे हैं कि हाँ हमें pan card मिलेगा तभी आपका बैंक अकाउंट ओपन करेंगे। ऐसे केस में दोस्तों आपके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है, जाकर के pan card अप्लाई कराते हैं, तीन से चार दिन के बाद यहाँ पर आपका pan card आता है। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा यहाँ पर तरीका बताएंगे जो मात्र fingerprint लगा करके मात्र एक घंटे के अंदर में आपका pan card जनरेट हो जाएगा। वो भी दोस्तों कोई भी ओटीपी ये सब की ज़रूरत नहीं है, मात्र आपका आधार कार्ड का नंबर लगेगा, आधार कार्ड लगेगा और fingerprint यहाँ पर लगेगा और आपका यहाँ पर एक घंटे के अंदर में pan card जनरेट होकर के आ जाएगा। इस pan card से आप बैंक अकाउंट या फिर pan card से जो भी काम होता है उस काम को आप ले सकते हैं, उस काम में इस pan card को यूज में ले सकते हैं। इसमें मैं आपको दोस्तों बता दूं कि इसमें आपका आधार कार्ड का जो फोटो रहता है वो फोटो आपका आएगा, सिग्नेचर आपका डिजिटल सिग्नेचर आएगा, फादर का नाम, नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सब सारा चीज़ रहेगा। टोटली एड्रेस आपका यहाँ पर आधार कार्ड का जो एड्रेस रहेगा वही एड्रेस पर आपका बाई पोस्ट ये pan card आपका एक से डेढ़ वीक के अंदर में आपके घर पर भी चला जाता है। तो चलिए अप्लाई करने का सारा प्रोसेस समझ लेते हैं कि कैसे कैसे आपको इसमें आवेदन करना होगा और क्या क्या आपको डिटेल चाहिए। डिटेल में मात्र आपको एक आधार कार्ड चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए, कस्टमर का बस फिंगर चाहिए, आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपके पास आईडी और पासवर्ड होना चाहिए, क्योंकि हम ये एनएसडीएल के द्वारा अप्लाई करेंगे fingerprint के माध्यम से। तो एनएसडीएल का यहाँ पर आपके पास आईडी और पासवर्ड होना चाहिए ताकि आप fingerprint के माध्यम से pan card अप्लाई कर सके। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप जान लेंगे। पहले हम यहाँ पर आईडी पासवर्ड लेने के बारे में जानेंगे, कैसे हम आईडी पासवर्ड लेंगे, उसके बाद pan card अप्लाई करने के बारे में जानेंगे, उसके बाद आपको एक pan card का लाइव डेमो हम आपको दिखलाएंगे कि किस तरह का आपका यहाँ पर pan card बन करके आएगा। तो चलिए सबसे पहले हम pan card का यहाँ पर आईडी पासवर्ड लेने के बारे में जान लेते हैं। आईडी पासवर्ड लेने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको गूगल पर टाइप कर यहाँ पर गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टाइप करना है यहाँ पर अपना ई पैन ई के वाई सी। दोस्तों PAN E K Y C dot com ये आपको यहाँ पर टाइप करना है और आपके सामने जो फर्स्ट पर वेबसाइट मिल रहा है इसी वेबसाइट से हमारा pan card अप्लाई होने वाला है। सबसे पहले दोस्तों आपका जैसे ही वेबसाइट ओपन होता है यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आता है लोकेशन का। अगर आप इसे ब्लॉक करेंगे तो आप इसके आगे नहीं बढ़ पाएंगे, आपको यहाँ पर लोकेशन को अलाउ करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आईडी और पासवर्ड लेने का दो मेथड है। पहला नंबर कि आप कॉल करके डायरेक्ट आप आईडी और पासवर्ड उनसे प्रोवाइड कर सकते हैं, आईडी पासवर्ड ले सकते हैं।
आईडी पासवर्ड लेने के लिए आप इन पर कॉल कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आपको सेकेंड मेथड, दूसरा मेथड है कि इसमें आइएगा pan card e K Y C dot com में, तो नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको एक ONLINE PROCESS डॉट कॉम का यहाँ पर एक आर्टिकल मिलेगा। दोस्तों ये e K Y C pan card dot com retailer distributor master distributor बने, यहाँ पर ये आपका मेथड रहेगा। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इसमें पूरा प्रोसेस बताया गया कि इसके फ़ायदे क्या क्या हैं, रिटेलर आईडी कैसे बनाया जाता है और इसमें रिटेलर आईडी के फ़ायदा क्या है, डिस्ट्रीब्यूटर कैसा कैसे बनाया जाता है और इसके फ़ायदे क्या क्या हैं। तो ज्वाइन अस रिटेलर पर हम क्लिक करेंगे। ज्वाइन रिटेलर पर हम क्लिक करेंगे तो हमें ये पेज पर ले जाकर के रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ से दोस्तों आपको डिटेल को फिल करना है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं NSDL fingerprint retailer ID। इसमें दोस्तों आपका मात्र एक घंटे के अंदर में fingerprint se pan card बन करके रेडी हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों अप्लाई आईडी लेने का पूरा प्रोसेस यहाँ पर बताया गया है। सबसे पहले हम ऐड टू कार्ट पर हम क्लिक करेंगे। ऐड टू कार्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कार्ड में ऐड हो जाएगा। चेकआउट पर क्लिक करेंगे। चेकआउट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर बेसिक डिटेल आपको फिल करना है। बेसिक डिटेल में दोस्तों आपको यहाँ पर अपना पूरा जैसे ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये सब जितना भी यहाँ पर डिटेल है वो डिटेल को आपको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर प्रोसीड टू पेमेंट पर आपको क्लिक करना है। प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करने के बाद ये आपको पेमेंट गेटवे पर लेकर के जाएगा। आपके सामने एक क्यूआर कोड ओपन हुआ है, तो आपको ये क्यूआर कोड को स्कैन करना है। क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पेमेंट कर लेना है। आपका जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा, यहाँ पर प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक करना है। ये आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। दोस्तों पेमेंट सक्सेसफुली होने के बाद जैसे ही आपका यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुली होगा, आपको आधे से एक घंटे के अंदर में आपको यहाँ पर इस नंबर से आपके पास एक कॉल बैक जाएगा, कॉल जाएगा और वहाँ से कुछ आपसे डिटेल मांगेगा और आपके मेल पर आईडी और पासवर्ड आ जाएगा। तो चलिए मैं डिटेल आपको दिखला देता हूँ कि वहाँ पर आपको आईडी और पासवर्ड मेल पर कैसे आएगा। दोस्तों आपका आईडी और पासवर्ड कुछ इस तरह से यहाँ पर आएगा। यहाँ पर don't reply pan pan user mail dot Gmail dot com इस तरह से यहाँ पर आएगा। इसमें आपका मोबाइल नंबर शो करेगा, यहाँ पर यूजर आईडी, पासवर्ड और ट्रांजैक्शन पिन यहाँ पर शो करेगा। लॉगिन यूआरएल यहाँ पर शो करेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर लॉगिन यूआरएल पर लेकर के चला जाएगा। लॉगिन यूआरएल पर जाने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से यहाँ पर आपके सामने आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना आईडी और पासवर्ड को फिल करना है। आईडी और पासवर्ड फिलअप करने के बाद लॉगिन कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आईडी और पासवर्ड फिलअप करेंगे आपके मेल पर एक ओटीपी जाएगा, जो आपका मेल आईडी दिया रहेगा। ओटीपी को फिलअप करना है, वेरीफाई पर आपको क्लिक करना है, ये आपका लॉगिन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर pan card अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपके वैलेट में पेमेंट होना चाहिए। यहाँ पर व्यू बैलेंस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारा एक सौ सात रुपया यहाँ पर मेरा शो कर रहा है, यानी एक pan card के लिए एक सौ सात रुपया कटेगा। अगर आपके वैलेट में पेमेंट जीरो है तो यहाँ पर ऐड मनी पर क्लिक करना है। ऐड मनी पर क्लिक करने के बाद एक सौ सात का आपको पेमेंट ऐड करना है, यानी एक pan card के लिए एक सौ सात, तो जितना भी pan card अप्लाई करना है वैलेट लोड ले लेना है।
जैसे सबमिट पर क्लिक कीजिएगा ये दोस्तों आपका यहाँ पर ट्रांजैक्शन हो जाएगा। यहाँ पर क्यूआर कोड को स्कैन करके आपको यहाँ पर पेमेंट को लोड ले लेना है। मेरे यहाँ पर डैशबोर्ड में यहाँ पर वैलेट में यहाँ पर पेमेंट है तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट अप्लाई करने चलूंगा। अब यहाँ पर दोस्तों pan card e K Y C N S D L पर क्लिक करना है। इस पर इसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप यहाँ पर बायोमेट्रिक मंत्रा मॉर्फो से कर रहे हैं तो दोस्तों मंत्रा का सेटअप के लिए यहाँ पर सेटअप दिया है, उसका लोकल होस्ट दिया है, ये सब सारा चीज़ दिया हुआ है, मंत्रा का भी दिया हुआ है। अगर आपको fingerprint से सेटिंग में करने में प्रॉब्लम आ रहा है तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं इसके लिए एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा। चलिए अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस हम समझ लेते हैं। फॉर्म ओपन होने के बाद सबसे पहले यहाँ पर पैन सेलेक्ट करना है, इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है, आधार कार्ड में जो भी यहाँ पर नाम रहेगा वो नाम को फिलअप करना है, जेंडर को सेलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर फिलअप करना है, ईमेल आईडी आप अपना भी दे सकते हैं, कस्टमर का भी दे सकते हैं। सही ईमेल आईडी दीजिएगा क्योंकि इसी ईमेल आईडी पर आपका pan card बन करके आने वाला है। पैन टाइप में आपको दोस्तों यहाँ पर pan card, e pan card और फिजिकल pan card दोनों आपको सेलेक्ट करना है। आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सही सही डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है और नीचे सबमिट पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना सारा डिटेल को फिल कर लेता हूँ। यहाँ पर मेरा ईमेल आईडी फिलअप हो चुका है, पैन नंबर भी मेरा यहाँ पर पैन टाइप में आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ई pan card और फिजिकल pan card. और उसके बाद दोस्तों I agree पर क्लिक करना है, नीचे यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर फॉर्म आगे बढ़ेगा। यहाँ पर एक बार डिटेल को आपको फिर से मिला लेना है कि आपका नाम आधार कार्ड से मैच कर रहा है या फिर नहीं। अगर आधार कार्ड से आपका डिटेल मैच कर रहा है तो नीचे सबमिट पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर दोस्तों आपसे वैलेट पिन पूछा जाएगा, तो आपको यहाँ पर वैलेट पिन अपना फिलअप करना है और यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। वैलेट पिन दोस्तों आपके मेल पर आया होगा तो आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा, आपको वैलेट पिन मिल जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक नेक्स्ट पेज पर रिडायरेक्ट करेगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना आधार नंबर को फिलअप करना है। जो भी यहाँ पर आपका आधार नंबर है सही सही डिटेल को फिल करना है। आधार नंबर फिलअप करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको टाइटल सेलेक्ट करना है, श्री श्रीमती जो सा भी होगा वो टाइटल यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। टाइटल सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अपना नाम फिलअप करना है, कस्टमर का नाम सबसे पहले लास्ट नेम फिलअप करना है, उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट नेम यहाँ पर फिलअप करना है। फर्स्ट नेम फिलअप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपका मिडिल नेम भी है तो मिडिल नेम भी फिलअप करेंगे, नहीं तो आप उसे छोड़ देंगे। यहाँ पर सारा डिटेल सही सही फिल होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ और जेंडर को सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ आपका जो भी होगा वो date of birth fill up करेंगे और जेंडर को सेलेक्ट करेंगे, मेल फीमेल जो भी होंगे वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है, नीचे सबमिट पर आपको क्लिक कर लेना है। सबमिट पर जैसा ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपका ये फॉर्म आगे बढ़ेगा, एक नेक्स्ट पेज पर आपको ले जाकर के छोड़ेगा। अब यहाँ पर फिर से आपको डिटेल मिलाना है। यहाँ पर सबसे पहले आपका डिटेल सारा चीज़ दिया हुआ है। अब यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है कि आपका यही सारा चीज़ नाम सही है ना, अगर आपका कोई और नेम है तो यहाँ पर यस कीजिए, नहीं तो फिर आप इसे नो पर क्लिक करके आगे बढ़िए। तो मेरा यहाँ पर कोई भी और नेम नहीं है तो मैं इसे नो पर क्लिक करूँगा और नीचे आगे बढ़ आगे वाले नेक्स्ट पर क्लिक कर लूँगा।
यहाँ पर नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका आगे बढ़ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों अब आपसे डिटेल पूछा जा रहा है फादर का नाम, तो आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको नो पर क्लिक करना है। फादर का लास्ट नेम फर्स्ट नेम आपको सेलेक्ट कर लेना है। लास्ट नेम और फर्स्ट नेम सेलेक्ट करने के बाद फिर से वही री इंटर करना है। नीचे भी आपको सेम टू सेम वही डिटेल को फिल करना है। डिटेल फिलअप होने के बाद अगर मम्मी का नाम भी चाहते हैं तो यहाँ पर मम्मी का नाम फिलअप कीजिएगा, नहीं तो आप इसे छोड़ दीजिएगा। नीचे फादर वाले पर सेलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक कर लीजिएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपका इनकम में नो इनकम सेलेक्ट करना है और यहाँ पर दोस्तों मोबाइल नंबर में यहाँ पर इक्यानवे वाले पर सेलेक्ट कर लेना है, इनका इक्यानवे डाल देना है। इक्यानवे डालने के बाद नीचे आना है, नीचे यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है, ये ऑटोमेटिक आपका आधार का डिटेल मैच कर लेगा। अब यहाँ पर इंडियन पर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट को फिल करना है। जैसे ही फिल कीजिएगा नीचे आपको एओ कोड आएगा, उस एओ कोड पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक एओ कोड फिल हो जाएगा। यहाँ पर वेरिफिकेशन प्लेस यानी आप जहाँ से अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम डाल दीजिएगा, उसका जगह का नाम। उसके बाद नीचे यहाँ पर सबमिट पर आपको क्लिक करना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से एक नेक्स्ट पेज पर लेकर के जाएगा, वहाँ पर आपसे फिंगर कैप्चर कराएगा। यहाँ पर सबसे पहले एक बार डिटेल को फिर से मिलाना, पूरा डिटेल आपको ओपन करके दे दिया है। अगर आपका सारा चीज़ सही है तो नीचे आप आगे बढ़िएगा, अन्यथा दोस्तों अगर भी अभी भी आपका कुछ गलत है तो आप इसे बैक जा करके आप सारा चीज़ देख लीजिएगा। अगर कहीं पर भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। यहाँ पर मैंने सारा चीज़ सही था, मैंने नेक्स्ट पर क्लिक किया। अब यहाँ पर ई के वाई सी और बायोमेट्रिक दो ऑप्शन मिल रहा है, तो हम बायोमेट्रिक ई के वाई सी पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे बायोमेट्रिक ई के वाई सी के लिए यहाँ पर पेज ओपन होगा और वहाँ से बायोमेट्रिक यहाँ पर ई के वाई सी होगा। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मेरा मॉर्फो से मैं कैप्चर करने वाला हूँ तो मॉर्फो को मैं सेलेक्ट करूँगा। ऑटोमेटिक मेरा यहाँ पर मॉर्फो का यहाँ पर रेडी का ऑप्शन आएगा और फिंगर कैप्चर करना है। फिंगर कैप्चर करने के बाद फिंगर कैप्चर सक्सेसफुली आ गया। सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आगे एक नेक्स्ट पेज पर लेकर के जाएगा, यहाँ पर सबमिट कर लेना है। सबमिट करने के बाद एक नेक्स्ट पेज पर लेकर के जाएगा, यहाँ पर ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुली का एक मैसेज आएगा। ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपको एक ऑथेंटिकेशन करना है। अगर आप ओटीपी से करना चाहते हैं तो ओटीपी से, अगर बायोमेट्रिक से करना चाहते हैं तो बायोमेट्रिक वाले पर क्लिक करना है। एक नया पेज रिडायरेक्ट होगा। यहाँ पर ये डिजिटल सिग्नेचर के लिए ई के वाई सी कराया जाता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करना है। नीचे हमारा मॉर्फो आ चुका है जो डिवाइस मेरा लगा हुआ है। मॉर्फो को हम सेलेक्ट करेंगे, I agree पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कैप्चर पर क्लिक करेंगे। कैप्चर पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों हमारा fingerprint में लाइट जल जाएगा और फिर से आपको यहाँ पर fingerprint कैप्चर कर लेना है। दोस्तों fingerprint कैप्चर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका सक्सेसफुली यहाँ पर pan card अप्लाई हो जाता है।
जैसे दोस्तों यहाँ पर फिंगरप्रिंट कैप्चर हो जाएगा, यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों आपका आएगा कि आपका यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल का, यहाँ पर ये रिडायरेक्ट करेगा आपको यहाँ पर pan e pan card e K Y C dot com पर। अगर वहाँ पर लॉगिन सक्सेसफुली रहेगा तो वहाँ पर आपको एक रिसिप्ट मिल जाएगा। जैसे दोस्तों यहाँ पर e K Y C authentication successfully यहाँ पर आया। अगर यहाँ पर दोस्तों मेरा अगर यहाँ पर ई ये जो I D है लॉगिन रहता तो यहाँ पर मेरा एरर नहीं आता। यहाँ पर एरर मेरा इस वजह से आया कि मेरा यहाँ पर I D login नहीं था। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट करेंगे आपका एक रिसिप्ट आएगा, रिसिप्ट जनरेट हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ भी टेंशन नहीं लेना है, आपको यहाँ पर मेल चेक कर लेना है। मेल चेक करने के बाद दोस्तों मेल पर आपका यहाँ पर एक मेल आया हुआ है, उस मेल को हम ओपन करेंगे। ये दोस्तों हमारा फॉर्म ओपन हो चुका है, ये मेरा फॉर्म यहाँ पर सबमिट हो चुका है, इसी वजह से ये मेल आया है। तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म शो करेगा, तो आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ डाल करके पासवर्ड में आपको फॉर्म ओपन करके देख लेना है कि हमारा फॉर्म सबमिट हुआ है या फिर नहीं। अगर सबमिट हुआ रहेगा तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल जाएगा, उस एक्नॉलेजमेंट नंबर से आप अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों इसी मेल पर आपका एक घंटे के अंदर में यहाँ पर आपका pan card भी जनरेट हो जाएगा।
अब यहाँ पर दोस्तों pan card की बात करें तो दोस्तों आपका pan card कुछ इस तरह से यहाँ पर आने वाला है। यहाँ पर दोस्तों आपका pan card, यहाँ पर आपका नाम, पापा का नाम, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर पैन नंबर और ये जो आपका सिग्नेचर है ये सिग्नेचर ऐसे ही रहेगा। और यहाँ पर आपको साफ साफ मिल जाएगा कि ये एक डिस्ट्रिक्ट डिजिटल सिग्नेचर किया हुआ है, तो आप इसे आसानी से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर ये आपका डिजिटल सिग्नेचर किया हुआ आता है। मैं आपको बड़ा में दिखलाऊँ तो बड़ा में कुछ इस तरह से यहाँ पर आपका आएगा, कुछ इस तरह से यहाँ पर आपका मेल पर pan card आने वाला है। सेम टू सेम उसी तरीके से pan card आएगा, तो आपको इसी तरीके से अप्लाई करना है और ये बाय पोस्ट भी आपका pan card आपको हार्ड कॉपी में घर पे भी आएगा। तो यही थी छोटी सी अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो में। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए नेक्स्ट टॉपिक के साथ।